Hello friends, आप देख रहे हैं आपका चैनल Investment का बाजार और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zomato के स्टॉक के बारे में Friends, Zomato के स्टॉक में आज एक भारी घिरावट देखने को मिली लगबख स्टॉक में आज 7 प्रतिशत का डाउनफोर्ल देखने को मिला stock दोस्त आप कहाते है results के करण आज गिरावट हुई है सभी दोस्त आप कहाते है news channels में और brokerage downgrades के करण आज Zomato के stock में गिरावट देखने को मिली है और अब 70 रुपे का level चुएगा या 1.500 रुपे का level चुएगा और क्या होंगे 14 February के internet target stop loss and resistance तो वीडियो का internet देखना वीडियो अच्छा लगे तो like करना share करना subscribe करना दोस्तो तो चलिए शुरू करते हैं आज आप देख सकते है market में गिरावट थी भारी गिरावट थी दोस्तों market में आज क्योंकि US Fed rates जो थी उसमें आप कह सकते हैं बड़ोतरी देखने को मिलिए इसके करना आप कह सकते हैं overnight SGX Nifty में एक तगड़ा downfall देखने को मिला आपको इसके करना सभी index में आज एक गिरावट देखने को मिलिए sensex, nifty, bank, nifty, nifty, midcap index सारे index आप कह सकते हैं आज bloodbath कर गए सबसे जादा आप कह सकते हैं कि cut देखने को मिला है nifty, midcap index में और सारे midcap stock चाहिए वो, BHEL, PNB, Zomato और सारे high volume stock यह सारे stocks आप कह सकते हैं एक तगड़ी गिरावट आप लोगों को देखने को मिलिए stock के दोस्तापन technical ratings पर आगए technically stock of very very zone में काम काच करता हुआ देखने को मिल रहा है यहाँ पर 1% भी दोस्ताप कह सकते हैं buying नजर नहीं आ रही है तो यह आप कह सकते हैं red signal एक stock के लिए resistance level की बात करें दोस्तों आज एक भी resistance stock clear नहीं कर पाया even though इसने आज दो support levels breach कर दिए तीनो support level breach कर दिए माफ करेगा 90 रुपीज का भी जो एहम लेवल था उस लेवल को भी दोस्तों आज इसने तोड़ दिया और लगबग 88 रुपी 60 पसे के असपास stock में closing देखने को मिली है stock के अंदर दोस्तों 28 block deals देखने को मिली है अब दोस्तों फासला बहुत कम रहे गया 52 वी close है लगबग 5% का फासला रहे गया है दोस्तों 52 वी close है तो आपको चोड़ आप cautious रहना होगा stock के लिए क्योंकि आप बिल्कुल issue price के नजदी काता हूँ stock देखने को मिल रहा है जो कि 76 था और अभी 88 पे कामकाच करता हूँ देखने को मिल रहा है तो अभी दोस्तों मेरी इसला यहीर होगी कि अभी आपको उपनी positions नहीं बनानी है wait करना है 100 रुपे का level जैसे कि मैं आपको पिछले वीडियो में बताया था 100 रुपे का level जब तक दोस्तों इस टोक में नहीं टूटेगा तब तक आपको बाइंग कर नहीं करनी है 100 रुपे का level टूटते ही एक खड़ी ज़ंडी मिलेगी स्टोक को एक अच्छी तेजी होगी और लगबक 110-120 रुपे का level आपको immediate basis पर देखने को मिल सकता है स्टोक के दोस्तों रिजल्स अनाउंच होए थे रिजल्स अपडीट हो गए हैं आप देख सकते सेप्टेंबर कॉटर में 897 890 करोड का revenue था और इधर revenue में बड़ोतीरी देखने को मिल से December कॉटर में लगबक 940 करोड का revenue देखने को मिला है नेट प्रोफिट की पर अगर बात कर ले तो दोस्तों 400 करोड का लॉस था पिछली बार जी हैं दोस्तों 414 करोड का लॉस था और अभी मातरे 99 करोड का लॉस है तो आप कहा सकते कि लॉस में recovery मतलब कहा सकते हैं लॉस में गिरावट देखने को मिली है और कंपणी अब धी तेरे profitable होती है नजर आ सकती है 99 करोड का छोटा सा लॉस देखने को मिला है और अगले quarter में अगर हालात सुधरे होए तो रहे तो I think so profit में भी कंपणी आ सकती है तो और कंपणी का आप देख सकते हैं सारे PS सारी new edge company सारी software developer company आज में गिरावट देखने को मिली सबसे ज़्यादा गिरावट Megasoft में आज देखने को मिली और दूसरी number पे ATM में और फिर दोस्त आप कह सकते हैं Zomato के stock में गिरावट देखने को मिली पूरा stack दोस्त आप कह सकते हैं सारे peers लिया हैं आप देख सकते हैं किसी भी peers में तेजी नहीं है सारे peers में आज आप कह सकते हैं कि एक तगड़ी गिरावट देखने को मिली है सारे ऐसे stocks में आज एक तगड़ा downfall आप लोग को देखने को मिला है stock के open की बात कर ले तो stock 2 रुपे नीचे open हुआ क्योंकि आप सब कह सकते हैं markets में काफ़ी ज़्यादा downgrades थे blockage houses के इसलिए stock बहुत ज़्यादा नीचे देखने को मिला बट दोस्तों एक Morgan Stanley है उन्होंने लगबग 1500 रुपे का targets अभी भी दिये और high देखें 92 रुपे 75 पैसे का उसके आप कह सकते हैं stock का open और high एकदम equal है उसके बाद से दोस्तों stock में गिरावट हुई और लगबग 86 रुपे का level आज इंट्राडे में stock ने चुआ 84 का I think lower circuit था वो नहीं यह तुआ बट 86 रुपे का भी level stock ने अज इंट्राडे में चुआ है stock के अंदर दोस्तों आज 40 million की volume हुई है 4 करोड की volume हुई है लोगों ने दोस्तों आप कह सकते हैं buying भी करिए lower levels पर ऐसा नहीं है कि आप हर तरफ selling थी लोगों ने दोस्तों lower levels पर buying करिए और अच्छी खास है आज buying volume stock में देखने को मिल लिए तो सेलिए दोस्तों आप चलते है Zomato के intraday charts पर और कल किया और long term के intraday targets stop loss resistance पर चर्चा करते हैं तो friends पहले intraday charts पर आने से पहले अपन कुछ news पर अपन चर्चा कर लेते हैं आप देख सकते हैं mint ने डाला है कि Zomato share plunge 5% ahead Q3 post Q3 results should you buy or sell और इधर रेटिंग दिए और दोस्तों एक और खबर निकल कर आई एक कोनोमिक टाइम से Zomato tax near record loss but analysts see up to 80% returns ahead तो आप कह सकते हैं अच्छी भी आप कह सकते हैं कंपनी के reports देखने को मिल रही है और company दोस्तों आप कह सकते हैं कि धी तेरे loss कम कर रही है और company का revenue बढ़ रहा है तो results में दोस्तों ऐसे कुछ खराबी थी नहीं बट दोस्तों आप कह सकते हैं market इसका reaction इतना खराब क्यों ले रहा है पिछली बार दोस्तों खराब results आये तो market ने अच्छा boost दिया था और stock लगबग 10% का intraday में तेजी करा था after results और अभी दोस्तों results खराब अच्छे आये तो market ने गिरावट दीख दम reverse काम काच कर रहा है market में अब दोस्तों intraday charts पर आगए पर दोस्तों 88 रुपीज 80 पैसे पर इदर closing बता रहा है अब दोस्तों वो क्या करना चीए दोस्तों मैंने आपको कल अभी थोड़े देर पहले भी कहा था कि 100 रुपे का level जब तक stock नहीं चुएगा आपको buying initiate नहीं करनी है but for a change दोस्तों कल की दिन इसमें हो सकता है यानि Monday के दिन हो सकता है कि Zomato का stock will be in pullback mode तो आपको क्या करना है आपको CMP पर ख़िदारी करके चलना है और आपको intraday में 93 रुपीज तक का target देखने को मिल सकता है क्योंकि दोस्तों पिष्ली बार जब stock में गिरावट आई थी इसी basis पर तो दोस्तों stock में एक तगड़ा bounce back अगले दिन देखने को मिला था पहरे 20% का गिरावट हुई फिर दोस्तों आप कहा सकते 20% के गिरावट हुई स्टेबल है इस company का काफी ज्यादा स्टेबल है अगले तीन quarter में company definitely profit में आने की कोशिश करेगी और जैसे ही दोस्तों आप company profit में आएगी market इसको reward देगा और 100 क्या 150 पर का भी level Zomato का stock definitely छू सकता है as per the financials तो दोस्तों that's it for video ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल को like करें share करें subscribe करें दोस्तों thank you friends for watching this video